Hi guys, good good morning, welcome to my YouTube channels engineer dose में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस आज हम डिस्कस करेंगे RELAY और इनके एप्लीकेशंस। गाइस तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, लगभग सभी एग्जामों में इससे एक से दो क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं कि RELAY का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है, कौन सा RELAY कहाँ पे यूज किया जाता है। तो इस पे हम डिस्कस करेंगे। आप किसी भी स्टेट या सेंट्रल गवर्नमेंट इंजीनियरिंग का एग्ज़ाम दीजिए तो इससे एक क्वेश्चन आपको एटलीस्ट मिलते ही मिलते हैं। तो आप सभी पूरा वीडियो ध्यान से देखें, आपको सारे RELAY क्लियर हो जाएंगे। अगर कोई भी RELAY छूट जाता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता करके मैं उसके बारे में अपडेट कर दूंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। BCHOLZ RELAY. डियर स्टूडेंट, यहाँ से आप सब देखेंगे BCHOLZ RELAY, इसको हम कहते हैं गैस एक्चुएटेड RELAY, जो कि ट्रांसफार्मर में यूज होता है, जो यहाँ से आप देख सकते हैं। BCHOLZ RELAY, इसको हम कहते हैं गैस एक्चुएटेड RELAY, इसका यूज़ ट्रांसफार्मर में होता है। तो जो भी स्टूडेंट हैं वो अच्छे से समझ लें इसको। इसका दूसरा नाम है gas actuated relay. Trans relay relay transrelay relay, इसका यूज फीडर में होता है और फीडर की जो डिज़ाइन होती है वो करंट कैरिंग कैपेसिटी पे की जाती है। फीडर की डिज़ाइन करंट कैरिंग कैपेसिटी पे की जाती है। और एक बहुत बड़ा क्वेश्चन फीडर से निकल के आता है कि कोई भी टैपिंग फीडर में नहीं की जा सकती, कोई भी टैपिंग फीडर में नहीं की जा सकती। तो साथ साथ आप ये भी लिख लें कि ट्रांसले RELAY का प्रयोग फीडर में किया जाता है, फीडर की डिज़ाइन करंट कैरिंग कैपेसिटी पे की जाती है और फीडर में कोई भी टैपिंग नहीं किया जा सकता। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके तीन क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे। Carrier carrier current phase comparison relay, तो ये डियर स्टूडेंट आप सभी इसको ध्यान से देखें, पीडीएफ बनाने वाले ने गलती कर दी है। ये पार्ट और ये पार्ट दोनों एक ही है। तो carrier current phase comparison relay long transmission line में यूज होता है और आपका MHO RELAY भी लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में यूज होता है। यहाँ से आप देख सकते हैं MHO RELAY, ये जिल ये जे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन बना रहता है। इन तीनों में से कोई ना कोई ज़रूर पूछ लेता है। डायरेक्शनल ओवर करंट RELAY, तो इसे रिंग मेन फीड डिस्ट्रीब्यूटर में यूज करते हैं। यहाँ से देखेंगे dear student, directional over current relay ring main distribution में यूज करते हैं। उसके बाद negative sequence relay, negative sequence relay generator में यूज करते हैं। negative sequence RELAY, ये एक क्वेश्चन कम से कम किसी भी एग्जाम में मैंने ऐसा नहीं है कि ना देखा हो ये वाला क्वेश्चन। आप सब भी इस क्वेश्चन को बहुत सीरियस लें। negative sequence RELAY जनरेटर में यूज करते हैं। तो डियर स्टूडेंट ये यहाँ से क्लियर हो गया। अब आइए inverse directional over current relay, ये रेडियल डिस्ट्रीब्यूशन में यूज करते हैं। अब यहाँ से आगे बढ़ेंगे, REACTANCE RELAY. REACTANCE RELAY का उपयोग दो जगह होता है, short transmission line and earth fault. But ये फेवरेट क्वेश्चन बना है EARTH फॉल्ट को लेकर के, तो EARTH फॉल्ट में अक्सर पूछा ही जाता है कि REACTANCE RELAY कहाँ पे यूज होता है, तो शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में, एक अर्थ फॉल्ट में। तो आगे बढ़ेंगे, impedance relay medium transmission line में यूज होता है, यहाँ से आप देख सकते हैं। अब आता है एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, जब एग्जामिनर थोड़ा पेपर टफ बनाना चाहता है तो वो ये सोचता है कि स्टूडेंट को कैसे क्वेश्चन टफ प्रोवाइड किया जाए। तो इसमें आप देखिए REACTANCE RELAY को और किस नाम से जाना जाता है। तो डियर स्टूडेंट यहाँ से आप सब देखेंगे REACTANCE RELAY को directional restraint over current relay के नाम से जाना जाता है। REACTANCE RELAY को directional restraint over current relay के नाम से जाना जाता है। IMPEDANCE RELAY को voltage restraint over current relay के नाम से जाना जाता है। तो आपका reactance relay directional restraint over current relay हो गया, impedance relay voltage restraint over current relay हो गया, और MHO relay voltage restraint directional relay यहाँ होगा, डायरेक्शनल RELAY होना चाहिए, छूट गया। तो ये वोल्टेज रिस्ट्रेंट डायरेक्शनल RELAY होता है, जिसका उपयोग पावर स्विंग में भी किया जाता है। ये लॉन्ग लाइन में होता है और पावर स्विंग में भी होता है, इसका मीडियम लाइन में भी होता है, और इसका अर्थ फॉल्ट और शॉर्ट लाइन में होता है रिएक्टेंस का इसका। डियर स्टूडेंट आप सभी को बता दें कि एक इसमें छोटा छोटा हमने फिगर भी डिज़ाइन किया है, ये भी इससे भी यहाँ से भी एग्जामिनर कभी कभी क्वेश्चन पुटअप कर देता है। तो आप सब इस क्वेश्चन को अच्छे से देखें। तो ये पार्ट तो आप अच्छे से कहीं पे लिख लें अगर आप लिखना चाहते हैं तो, ये वाला पूरा पार्ट आप लिख लें। ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं कि इसको और किस नाम से जाना जाता है। अब हम आते हैं अपने थोड़ा सा टफेस्ट पॉइंट पे, जहाँ पे एग्जामिनर कभी-कभी कर मूड में होता है तो वो एग्जामिनर ग्राफ से क्वेश्चन देता है। अगर आपको ऐसा ग्राफ दिखे एक्स और आर का, तो ये REACTANCE RELAY का ग्राफ होता है। अगर आपका जो एक्स और वाई एक्सिस है, जो सर्किल है पूरा सर्किल बने, जैसे मैं बताता हूँ डियर स्टूडेंट कैसे, आप सभी देखते जाएं। अगर आपका एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है और ये पूरा सर्किल ऐसे बने तो इसको हम IMPEDANCE RELAY कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, IMPEDANCE RELAY. और अगर ये सर्किल बन तो रहा है बट ओरिजिन से जा रहा है, जैसे यहाँ से देखिए ये ओरिजिन है, यहाँ से यहाँ से चलने पे ये यहाँ से ओरिजिन से जा रहा है, तो ये MHO RELAY हो जाता है। ये भी एग्जामिनर का फेवरेट टर्म बना हुआ है, तो आप सभी इसको अच्छे से ध्यान से देखें कि कौन सा क्वेश्चन आपके एग्जाम में कहाँ से पुटअप कर दे RELAY से। और अगर कोई चीज़ छूट गई है कोई टॉपिक तो आप सभी कमेंट सेक्शन में बता दें, हम आपको अपडेट कर देंगे। Thank you dear student.